नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब ये पॉइंट आ गया Collinear points, राइट। मैंने अभी अभी आपको बताया जब हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे थे Distance formula, तो Distance formula का यूज कहाँ कहाँ होता है। तो Distance formula का यूज होता है डिस्टेंस फाइंड करने के लिए, साइड्स प्रूव करने के लिए, ठीक है, किसी फिगर के साइड्स फाइंड आउट करने के लिए, फिर कॉलिनियर के लिए और Equidistant के लिए। तो अब अब हम पहुंच गए अपने अगले पॉइंट पे, कॉलिनियर, Collinear points, राइट। ये हमारा दूसरा टॉपिक था इसमें से। तो Collinear points के बारे में क्या है जो हमें समझना है, पहले Distance formula यूज करने से पहले इंपॉर्टेंट ये है कि हम थोड़ा सा Collinear points को समझ लें। जैसे कि मैंने आपको बताया को लीनियर, को मतलब साथी, लीनियर मतलब लाइन में, एक ही लाइन में, ठीक है। तो collinear points are those points which lie in same line, and in order to make uh, in order to be collinear there has to be at least three points, because two points are always collinear. क्योंकि दो पॉइंट्स अगर आप देखोगे ना, तो ये दो पॉइंट को आप, एक पॉइंट ये है तो दूसरा पॉइंट यहां हो, या फिर दूसरा पॉइंट यहां हो, या फिर यहां हो, आप कहीं भी ले लो, ये दो पॉइंट्स तो मिलेंगे ही जाके कहीं ना कहीं, तो they are always in line. But अगर आपको प्रूव करना है कि कॉलिनियर है या नहीं है, तो there has to be at least three points. कितने होने चाहिए मिनिमम? Three points. तो ये तीन पॉइंट्स हैं ए बी सी। अब आप समझो इसको कि अगर मैं इसको कॉलिनियर प्रूव करना चाहता हूं तो मैं कैसे कर पाऊं। अगर मेरे पास तीन स्टूडेंट बैठे हुए दिख रहे हैं, student A, student B, student C, मुझे ये पता करना है कि क्या ये लाइन में है या नहीं, तो मैं क्या करूंगा, मैं पहले ए से बी का डिस्टेंस फाइंड आउट करूंगा, एज you can see, है ना। फिर मैं बी से सी का डिस्टेंस फाइंड आउट करूंगा, ठीक है, और फिर मैं ए और सी का डिस्टेंस फाइंड करूंगा, तो मुझे दिखेगा कि ए बी का जो डिस्टेंस था, ठीक है, ए बी का जो डिस्टेंस था और बी सी का जो डिस्टेंस था, इन दोनों का डिस्टेंस इस ए सी के डिस्टेंस के बराबर होगा, क्योंकि ये सारे एक ही लाइन में थे। तो distance between this plus this, ये दोनों का डिस्टेंस मिला के ही तो ये लास्ट और इसका फर्स्ट का डिस्टेंस आएगा, है ना। तो कोई भी गिवन तीन points will be collinear only if the sum of distance of any two is equal to sum distance of third one. बात समझ में आई आपको? Collinear points तभी प्रूव होंगे जब किसी भी दो डिस्टेंस का सम तीसरे वाले के डिस्टेंस के इक्वल होगा। अगर, क्योंकि आप यहाँ पे तीन पॉइंट्स देख रहे हो तो तीन डिस्टेंस निकलेंगे, ए इन दोनों का, इन दोनों का और फर्स्ट और लास्ट का, राइट। तो दो इसका और इसका जो डिस्टेंस का सम होगा वो यह होगा, ठीक है। और ये कॉलिनियर प्रूव करने के लिए आपको यही करना होता है। क्लियर है? बात समझ में आ रही है? कोई भी गिवन पॉइंट्स कॉलिनियर कब होंगे? जब दो का डिस्टेंस मिला, डिस्टेंस का सम मिला के थर्ड वन के इक्वल होगा। क्लियर है? तो अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। और एक और बेसिक बात, कॉलिनियर होने के लिए मिनिमम कितने पॉइंट्स होने चाहिए? तीन। तो अब इसका third question, determine if the points क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, हमसे बोला हुआ कि determine if the points one five one five two three two three and minus two and minus two and minus eleven are collinear. क्या ये पॉइंट्स कॉलिनियर हैं, है ना? तो हम इनको नाम देते थे। ए क्या है हमारे पास वन फाइव, बी क्या है हमारे पास टू थ्री और सी क्या है हमारे पास माइनस टू माइनस इलेवन। पहले हम ए बी का डिस्टेंस फाइंड आउट करते हैं। ए बी का डिस्टेंस क्या होगा, टू ए और बी। अब जब आपने ए और बी को लिया तो ये आपका एक्स वन वाई वन हो गया और बी आपका एक्स टू वाई टू हो गया, तो ये कितना हो गया three minus one square plus two minus five square, right. तो इस तरीके से हम ए बी का डिस्टेंस फाइंड आउट कर लेंगे, राइट। तो एक मिनट, क्या किया है हमने, एक्स क्या होगा, ये आपका एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया।
Two minus one
क्यों? क्योंकि हमने ए और बी की बात की। तब एक्स टू वाई टू, तो फॉर्मूला क्या होगा, x two minus x one that is two minus one square plus y two minus y one three minus five square, right. अब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, ए बी की। सिमिलरली आप बी सी का डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हो, फिर आपका बी सी आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? और सिमिलरली आप सी ए का डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल लिया था, वहां पे मैंने तीन कंसेक्यूटिव पॉइंट्स दिए थे, ए बी और सी, लेकिन यहाँ पे हमें ये नहीं पता कि कौन सा ए है, कौन सा बी है और कौन सा सी है। बात समझ में आई आपको? तो जरूरी नहीं है कि A B plus B C is equal to C A होगा। किसी भी दो का डिस्टेंस, किसी भी दो का, यानी A B plus B C is equal to A C हो जाए, या फिर A C A B plus A C is equal to B C हो जाए, या फिर B C plus C A is equal to A B हो जाए। तीनों में से कोई भी कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो points are collinear, otherwise they are not. बात समझ में आई? ठीक है। तो यहाँ पे Distance formula का यूज होता है।